आज हम बनाएंगे baby potato chaat. उसके लिए हमने, जो कि बच्चों की बहुत ही फेवरेट होती है, बच्चे बहुत चाव से खाते हैं। यहाँ मैंने ढाई सौ ग्राम छोटे आलू लिए हैं, baby potato लिए हैं, और दो हमने यहाँ लाल मिर्ची ली है। लाल मिर्ची को हम छोटा छोटा काट के और गर्म पानी में भिगो लेंगे। चाहे तो हम इनके बीज, चिली फ्लेक्स जो निकले हैं, इन्हें हम अलग हटा सकते हैं। ये बीज हमने अलग हटा दिए हैं। उसमें हम एक टेबल स्पून गर्म पानी डाल रहे हैं। थोड़ा एक टेबल स्पून और डाल देंगे ता, ताकि हमारी मिर्ची अच्छे से इसमें भीग जाए, और इसे हम ढक करके और साइड में रख देंगे। मैंने यहाँ ढाई सौ ग्राम दही लिया है, अच्छा गाढ़ा दही हम ले लेंगे, और इसमें हम दो टेबल स्पून शक्कर डाल के और हम इसे साइड में रख देंगे जब तक हम baby potato तैयार करेंगे। तो उससे हमारा दही अच्छा एकदम मार्केट की जैसी चाट होती है उस तरह का हमारा दही तैयार हो जाएगा, खट्टा मीठा। हम इसमें दो तीन छोटी चम्मच शक्कर डाल के और इसे ढक करके हम साइड में रख देंगे। अब हमारे baby potato हैं, इन्हें हम एक उबाल लगा लेंगे। हम अगर कुकर में सीटी लगाते हैं तो हमारे आलू बहुत ज्यादा हो जाएंगे, इसलिए हमें पानी में पानी को उबाल करके और इन्हें पानी में डाल के सिर्फ पांच मिनट हमें इसे इन्हें पानी में पकाना है, उबलते पानी में, ताकि हमारे आलू से छिलका आसानी से हट जाए। पानी देखिए हमने उबालने के लिए रखा हुआ है, हमारा पानी उबल गया है। और अब हम इसमें ये आलू डाल के इन्हें सिर्फ पांच मिनट हम इन्हें ढक करके और उबाल लेंगे और फिर हम गैस बंद कर देंगे। पांच मिनट हो गए हमें हमारे आलूओं को उबालते हुए। अगर हम कुकर में इन्हें उबालते सीटी मार लगा करके तो एक सीटी में ही हमारे आलू बहुत ज्यादा हो जाते हैं, इसलिए हमने इन्हें खुले उबाला है। अब हम एक बार चेक करेंगे कि हमारा आलू हल्का सा हमें दबता हुआ लगना चाहिए, या आप गरम आलू पे छिलका उतार के देख लें कि अगर हमारा छिलका उतर रहा है तो ये उबल गए हैं। हल्के से ये थोड़े से हमें इन्हें चार पांच मिनट और उबालना है, तो हम इन्हें थोड़ा एक उबाल और लगा लेंगे। मीडियम फ्लेम पे हम इसे चार पांच मिनट और उबाल लेंगे, उसके बाद हम गैस बंद कर देंगे। दस मिनट हो गई है हमें टोटल आलूओं को उबालते हुए, और अब हम एक बार फिर से चेक कर लेंगे। ये देखिए हाथ से ये दब रहा है, और अगर हम इस तरह से छिलका उतार के देखते हैं तो हमारे आलू का आसानी से छिलका उतार उतर रहा है। तो हम गैस बंद कर देंगे और इन्हें एक बर्तन में निकाल के थोड़ा ठंडा करके हम इन्हें छील लेंगे। सारे आलूओं को ठंडे करके हमने छील लिया है, और अब हम एक कांटे की मदद से सारे आलूओं को गोद लेंगे। सारे आलूओं को हम इस तरह से गोद लेंगे चारों तरफ से कांटे की मदद से अच्छे से हमें इन्हें ताकि जब हम इन्हें मसाले में डालें तो इसमें आसानी से और अच्छे से मसाला हमारे चारों तरफ हो जाए। सारे आलू हमने अच्छे से गोद लिए हैं और अब हम इन्हें साइड में रख देंगे। और जो मिर्ची हमने भिगो के रखी थी वो देखिए कितने अच्छे से फूल गई है। इन मिर्चियों को हम एक जार में डाल के और थोड़ा पानी और डालते हुए इन्हें एकदम बारीक इनका हम पेस्ट बना लेंगे। अगर थोड़ा मोटा रह जाता है तो भी कोई परेशानी नहीं है, बस हमें इन्हें थोड़ा बारीक पीसना है। मिर्ची को हमने देखिए पानी डाल करके और बारीक पीस लिया है। थोड़ा इसमें कहीं कहीं छिलका रह गया है। हमने एक बर्तन में थोड़ा गर्म पानी कर लिया है और उसमें हम ये मिर्ची का पेस्ट डालेंगे और इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। थोड़ा हम स्वाद अनुसार इसमें नमक डाल लेंगे और इनमें हम ये आलू डाल करके और इन्हें हम ढक करके बीस मिनट के लिए साइड में रख देंगे और फिर इसमें से हम हमारे आलू निकाल लेंगे। इस तरह रखने से मिर्ची का थोड़ा फ्लेवर और नमक आलू में अंदर तक चला जाएगा और उसके बाद हम इन्हें निकाल करके और फ्राई करेंगे। तो बीस मिनट के लिए हम इन्हें ढक करके साइड में रख देते हैं, तो उससे ये थोड़े सॉफ्ट और सॉफ्ट भी हो जाएंगे जब हम इसे गर्म पानी में रख रहे हैं और मसाला भी अंदर तक हमारे पोटैटो में चला जाएगा। हम इन्हें ढक करके रख देते हैं, तब तक हम बाकी तैयारी कर लेते हैं। अब हम हमारा दही तैयार करके रख देंगे। एक कांटे की मदद से दही को हम अच्छा चिकना होने तक इसको हम थोड़ा फेंट देंगे। इस तरह से दही को हमने देखिए अच्छे से चिकना होने तक फेंट लिया है और अब हमारा दही हमारी चाट के लिए तैयार है। इसे हम ढक के साइड में रख देंगे। बीस मिनट हो गई हमें आलूओं को नमक और मिर्ची के पानी में रखे हुए और अब हम इन्हें पानी में से निकाल लेंगे। इस तरह हम एक जाली पे इन्हें निकाल लेंगे और जाली पे निकालने के बाद या तो हम इन्हें दस मिनट पंखे की हवा में रख के ऊपर से थोड़ा सा सुखा लेंगे या फिर एक कपड़े पे फैला करके सुखा लेंगे और उसके बाद हम इन्हें फ्राई करेंगे। तेल को हमने मीडियम गरम कर लिया है और ये देखिए आलूओं को भी हमने पाँच सात मिनट या तो कपड़े पे या टिश्यू पेपर पे फैला करके हमने इन्हें सुखा लिया है, तो उनका बाहर का पानी सूख गया है। और अब हम इन्हें तेल में डाल के फ्राई करेंगे। हम इन्हें दो बार में फ्राई कर लेंगे। मीडियम फ्लेम पे हमें इन्हें फ्राई करना है। थोड़ी थोड़ी देर में इस तरह से हम इन्हें हिलाते हुए चारों तरफ से अच्छे से थोड़े क्रिस्पी होने तक हम इन्हें फ्राई करेंगे। क्रिस्पी और गोल्डन ब्राउन होने तक हम इन्हें फ्राई कर लेंगे। हमने मीडियम टू लो फ्लेम पे हमारे आलू को देखिए गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लिया है और अब हम इन्हें एक प्लेट में टिश्यू पेपर पे निकाल लेंगे।
हम सारे आलू फ्राई कर लेंगे। हमने हमारे baby potato fry कर लिए हैं और अब हम इन्हें सर्व करेंगे। आप चाहें तो इन्हें प्लेट में या आप इन्हें इस तरह के ग्लास में भी सर्व कर सकते हैं। पार्टी स्टार्टर के रूप में हम इसे सर्व कर सकते हैं। अगर हम हमारे घर में फ्रेंड्स के साथ पार्टी कर रहे हैं तो पार्टी के लिए भी हम इन्हें बना सकते हैं। आप चाहे इन्हें ग्लास में सर्व कीजिए या प्लेट में। मैं आपको प्लेट में सर्व करके बताती हूँ। इसके लिए हम सबसे पहले प्लेट में पोटैटो रख लेंगे और अब हम इस पे दही डालेंगे। इस तरह से हमने पोटैटो पे हमारे दही डाल लिया है। अब हम इस पे इमली की या आप अमचूर की, दोनों तरह की चटनी में से कोई भी चटनी हम इन पे डाल सकते हैं। इस तरह से चटनी के चटनी की रेसिपी मेरे चैनल पे आप दे, जाकर देख सकते हैं। मैंने दोनों तरह की चटनी डाली हुई है। इस तरह से हम इस पे मीठी चटनी डालेंगे। फिर हम चाहे तो दही वाली चटनी ले सकते हैं, धनिए की या धनिए पुदीने की हरी चटनी, वो हम इस पे डालेंगे। आप इस पे जीरा, लाल मिर्ची और नमक भी ऊपर से छिड़क सकते हैं, या चाहे तो आप इस पे सिर्फ chaat masala डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ आपको जीरा और लाल मिर्ची डाल के बता रही हूँ। ये हम थोड़ा जीरा डाला, सिका भुना हुआ, दरदरा पिसा हुआ, थोड़ी हम इस पे लाल मिर्ची डालेंगे और थोड़ा सा नमक, अनार के दाने। आप चाहें तो इस पे बारीक वाली सेव भी डाल सकते हैं, थोड़ी सी सेव डालेंगे और हम इसे सर्व करेंगे। बड़ों को भी पार्टी में स्टार्टर के रूप में इन्हें सर्व हम कर सकते हैं। तो आप ये बनाइए, खाइए। Thank you for watching.